हेलो हेलो फ्रेंड, नमस्ते, जय माता दी। मैं शिल्पी आप लोगों का स्वागत करती हूँ अपने चैनल Vlogger Shilpi Sharma में। कैसे हो आप सब? तो इधर देखिए, उसी दिन की ये क्लिप है, काफ़ी बड़ा वीडियो हो गया था तो मैंने सोचा दो कर देती हूँ। और अभी मैं पहले सारी कटोरी में मैंने पानी ले रखा है बर्तन में, और उसको पहले मूर्तियों को जो मंदिर में से कपड़ा निकाला उसी से साफ़ कर रही हूँ, फिर सूखे कपड़े से पोंछूँगी इसको। तो इनको अच्छे से पोंछ लेती हूँ। और आ, कपड़ा धुला हुआ दूसरा लिया है मैंने, दो कपड़े रहते हैं मेरे मंदिर के, तो उसके बाद में मैं लगाऊंगी इसमें सारी जितनी तस्वीर वगैरह हैं मेरी। तो पहले मैं अच्छे से इनको साफ़ कर लेती हूँ। मंदिर तो मैंने पूरा क्लियर कर दिया है और देखिए सेट भी कर दिया है, इधर लगा दिया है। इसके नीचे जो लकड़ी है उससे भी जाले वाले हटाए थे और नीचे से भी सारा पोंछ पाँच के पूरा साफ़ कर दिया मैंने एकदम से। तो पहले ये फ़ोटो वगैरह हैं इनको साफ़ कर लेती हूँ। और हस्बैंड बैठे थे, मैं उनसे बात कर रही थी, तो वीडियो फास्ट कर दिया। तो ये वाली जो तस्वीर है मैं दिखा रही थी, ये मैं त्रिपुरा रहती थी वहाँ से लाई थी। ये बांस की जो होती है ना, वहाँ की कलाकारी अलग है त्रिपुरा, आसाम, बंगाल की। तो ये हाथ से बना के लोग बेचते थे, बहुत अच्छी लगती थी मुझे। चार लेके आई थी मैं, दो ये और दो और हैं। तो वहाँ की कलाकारी इतनी अच्छी है कि हर चीज़ इतना मतलब जो मूर्ति वगैरह कुछ भी बनाए ऐसा सांचे में ढाल देते हैं, बस लगता है कि इनमें जान डालने की देर है और बाकी इतनी अच्छी चीज़ बनाते हैं बहुत ज़्यादा। तो और सौ रुपये की चार थी ये, ज़्यादा महंगी भी नहीं थी। तो इधर देखिए मैंने मंदिर में पहले कपड़ा लगा रही हूँ धुला हुआ, और उसके बाद मैं सारी फ़ोटो वगैरह हैं उनको सेट कर दूँगी मैं। तो इधर मैंने पोंछा वगैरह मार दिया था, साफ़ कर दिया था, पहले वीडियो जो गया है उसमें देखा होगा आपने। तो वैसे इनको सेट कर देती हूँ मैं, लगा देती हूँ पहले। और तस्वीर मैंने फ़ोटो वगैरह नीचे भी नहीं रखे हैं, सारे मेरे टोकरी हैं दो, उनमें रख के हैं मैंने। तो और ये मेरे जो गोपाल जी हैं, आप लोगों ने देखा होगा अभी साफ़ कर रही मैं, मतलब उस पर जन्माष्टमी आती है उस पर ही लेके आई थी। तो मैं ये नहीं करती हूँ कि भोग लगाऊँ कि डेली, हाँ डेली पूजा होती है मेरी, पर मैंने पालन पोषण नहीं कर रखा क्योंकि इसके लिए बहुत ज़रूरी है, बहुत सावधानी बरतना, बहुत अच्छे से करना, तो मैंने नहीं किया। जैसी ही डेली पूजा होती है वही करती हूँ मैं, क्योंकि कभी पूजा करने लायक होती नहीं, हस्बैंड नहीं है और बच्चा भी को भी ध्यान नहीं, तो भूल हो जाए तो उससे तो अच्छा है कि आप डेली जैसे करते हो वैसे ही मनाते रहो, वो सबसे बढ़िया है।
तो पूरी मैंने फ़ोटो वगैरह सेट कर दी और दिखाऊँगी आप लोगों को कि मंदिर कितना चमचमा रहा है और कितना अच्छा लग रहा है। बस साफ़ करने से ही इतना अच्छा। और जो मैंने पर्दे बनाए हैं, ये इससे मुझे इतनी राहत मिली है कि बहुत ज़्यादा। इसमें जो धूल मिट्टी उड़ती है बिल्कुल भी नहीं जाती, बिल्कुल भी। क्योंकि पूजा करने के बाद जैसे ही पर्दे लगा देती हूँ तो इसमें बिल्कुल नहीं जाती है। तो ये देखिए अभी दिखाती हूँ मैं। और ये तार वगैरह हैं जो लाइट लग रही हैं तो उससे तो मैं मंदिर को कर रही हूँ सेट और इधर आ गई हूँ सब्ज़ी में तड़का लगाने। मैंने बोला था सब्ज़ी बनाने तो लौकी की सब्ज़ी बनाई है और घिया तो बस उसमें तड़का लगा देती हूँ पहले मैं। उसके बाद मैं लगूँगी काम से। तो ये देखिए, ये आ गए। इनको जो काम कर रही हूँ नहीं करेंगे जब तक चैन नहीं पड़ेगा चलाने में, करने में। तो इधर आ गए थे, जहाँ मैं काम करती रहती हूँ, उधर ही पास में रहते हैं। और पता है मेरा इतना मूड ख़राब किया इन्होंने, हस्बैंड ने, कि मैंने कपड़े गला के रखे थे, जो खेस वगैरह थे, मैंने वो गला के रखे थे कि धोऊँगी। और ये देखिए, सिर धुलाई करने के बाद मेरी मतलब जो भी मसालदानी वगैरह है, वो साफ़ होनी होनी है। घर की सफ़ाई मेरी अच्छे से होनी होनी है। तो बस इसको भी मसाले खिला दिए थे, सारे ख़त्म हो गए थोड़े थोड़े ही भरे और इसको भी साफ़ करके पहले रख दूँगी। और बर्तन देखिए, सिंक भर रखी है, इतने सारे बर्तन और इतनी सारी गैस वगैरह गंदी हो रखी है। इन्होंने पता है पहले तो क्या किया कि दूध निकाल दिया, दूध गर्म करने रख गए फुल गैस करके, और मेरे पास जाके उधर बैठ गए। मैं मंदिर में पूजा वगैरह तस्वीर वगैरह लगा रही थी तो दूध निकल गया जितनी मलाई वगैरह थी। उससे इतना मूड ख़राब हुआ कि कर तो गए मतलब साफ़ इसको, इतना साफ़ नहीं हुआ तो इतना चिकना हो रखा है, तो फिर मैंने धोया है इसको चूल्हे को भी। और फिर क्या हुआ कि मैं किचन में लग, लग रही काम करने के लिए, और मैंने जो कपड़े फुला के रखे थे वो धोने के लिए चले गए। और मैंने मना किया कि हल्के कपड़े जैसे होते हैं धो लो कोई बात नहीं, हैवी कपड़े हैं मैं धोऊँगी मैं धोऊँगी, आप मन धोना उनको, और ये धोने चले गए। तो क्या हुआ ना कि बस ऐसे ही सर्फ में मीड़े कपड़े और निकाल के रख दिए, और वो खेस वगैरह थे उन पर मुझे साबुन लगा के ब्रुश मारना था, इन्होंने नहीं किया। तो मेरा जब जाके देखा, मैंने बोला कपड़े धुलाई कर दिए, हाँ मैंने कर दिए। साबुन लगाया कि नहीं, साबुन नहीं लगाया, बस ब्रुश थोड़ा बहुत जैसे तय बना के मैंने फुलाए थे वैसे रखे थे वैसे ही धो के निकाल दिए। तो मेरा इतना मूड ख़राब हुआ कि बहुत ज़्यादा, एक तो काम गर्मी में, और मैंने बोला कि तुमसे मैंने बोला भी नहीं था फिर क्यों किया, और कर दिया तो कर दिया, फिर मुझे डबल करना पड़ा। फिर से मैंने किया, कपड़े वगैरह धोए थे अच्छे से साबुन वगैरह लगा के। और मुझे समझ में नहीं आता है दूसरे का काम, क्योंकि जो मैं करती हूँ वही मेरे समझ में आता है, दूसरे का नहीं आता। तो ये देखिए इधर मैं पोछा लगा रही थी, पोछा वगैरह किचन में बचा था, तो अभी जाऊँगी और उधर लगाती हुई। तो इसमें मटके में दही रखा है, इसको खिला के रखना है फ्रिज में। मुझे मटके में दही सच में बहुत ही अच्छा लगता है, बहुत टेस्ट आता है इसका मटके का दही का। तो वैसे इसमें जमा के रख देती हूँ। और डस्टबिन वगैरह भी सारे धुलाई करके रखे हैं मैंने तो बस किचन वगैरह सारी कुछ साफ़ हो गई है मेरी, अभी दिखाऊँगी आप लोगों को। सच में काफ़ी टाइम लगता है किचन में मुझे, आधा घंटा सा लगता है और इतना जब सो के उठूँगी, देखूँगी तो नहीं मालूम पड़ेगा कि गंदा है और उसके बाद में देखो ना, इतना ज़्यादा गंदा मिलता है कि बहुत ज़्यादा काम करते रहो तो उसके बाद में गंदा। और ये जो टंकी पर कपड़ा सफ़ेद रुमाल टंगा दिख रहा होगा आप लोगों को, ये सूखी गैस जब होती है मैं उस पर मारती हूँ धोने के बाद में, और इन्होंने इससे ही दूध वगैरह पहुँच दिया, पूरी गंदी कर दी मतलब जो भी है। जो हाथ में कपड़ा पड़ जाएगा यही नहीं कि ये क्या पहुँचने का क्या नहीं, तो उससे ही कर दिया साफ़। तो बस मैंने धुलाई किया है और ये उस दिन पाइप वगैरह मैंने साफ़ किए थे, वीडियो बनाया था, किचन क्लीन की थी मैंने, तो वो मेरे वीडियो डिलीट हो गए, तो कोई बात नहीं, चलिए मेहनत थी और करवानी थी, मेहनत हो गई, मेहनत की मैंने और सारी ख़त्म हो गई मेरी। तो देखिए इधर मेरा बालकनी में पोछा लगाती हूँ। बालकनी में बारिश हो के पौधे वगैरह रखे हैं तो उनसे मिट्टी हो जाती है, तो इसमें भी काफ़ी टाइम लगा है, तो उधर से मैं लगा लाई हूँ, सामने बचा है, इसको भी लगाती हूँ और कर लेते हैं अपना काम ख़त्म, इसी तरह से हो जाता है। मूड ख़राब तो होता है सच में, मैं अकेली ये ड्यूटी चले जाएँ, बेटा भी स्कूल चला जाए ना, या बेटा घर रहे तो वो मेरा काम इतना नहीं बिगाड़ता। उसने भी उस दिन दूध निकाल दिया था और वो मतलब बैठा रहता है जहाँ बोल दो, और ये कुछ ना कुछ काम लगे ही रहेंगे साथ में कि मैं करवा दूँ, पर होता है नहीं इनसे ढंग से। तो मेरा इतना मूड ख़राब हो जाता है इनसे कि बहुत ज़्यादा, सच में गुस्सा तो बहुत आती है। ऐसा ही लगता है कि अपना ही सिर मार लूँ जब मुझे गुस्सा आती है तो, कि मैंने बोला नहीं और फिर भी काम कर दिया। इतना चिड़चिड़ापन, इतनी जिद है मेरे में। तो ये देखिए मेरी किचन एकदम क्लीन हो गई है पूरा घर, और यहाँ तक पोछा लग गया है। तो चलिए इधर से पोछा लगाती हुई ले जाऊँगी। तो मिलते हैं कल आप लोगों से, तब तक के लिए बाय।